हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel tricky education पर। दोस्तों, आपको जो मैं grammar करा रहा था दोस्तों, उसमें आपको मैंने दो पॉइंट यानी कि दो CHAPTER डिस्कस करा दिए हैं। ओके दोस्तों, थर्ड CHAPTER लेके आया हूँ सिंथेसिस। ओके दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे हर बार क्वेश्चन, हर एग्जाम, आप कोई सा एग्जाम ले लीजिए। ओके दोस्तों, आप कोई सा भी एग्जाम ले लीजिए, हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि आप जानते हो दोस्तों, आपको पता ही होगा इतना तो। ओके दोस्तों, तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट CHAPTER है, इसे ध्यान पे देखना। इसे दोस्तों मैं आपको समथिंग ये मान लीजिए चार से पाँच मतलब पार्टों में डिवाइड करा के ही हो पाएगा दोस्तों। पहले तो यहाँ तक मेरा अनुमान है, कम से कम दोस्तों बता रहा हूँ ना, बल्कि हम ये मान चलिए कम से कम सात से आठ CHAPTER हमारे यानी कि पार्ट इसमें हो जाएंगे। ओके दोस्तों, क्योंकि अगर एकदम ज़्यादा वैसा कराऊंगा लॉन्ग करके दोस्तों तो आपकी समझ में नहीं आएगा। मैं ज़्यादा नहीं दोस्तों, दो दो या तीन तीन पॉइंट डिस्कस करा के ही कराऊंगा। ओके दोस्तों, इतना इतना ही कराऊंगा जिससे आपको भी प्रॉब्लम्स क्रिएट ना हो दोस्तों। ओके, क्योंकि दोस्तों ना समझ में प्रॉब्लम्स होगी, ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा दोस्तों CHAPTER। ओके, तो दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फिर हम पॉइंट पर आते हैं दोस्तों। दोस्तों एक आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। ओके, अब देखिए दोस्तों, चलते हैं हम सिंथेसिस। पहले बता दूं मैं आपको सिंथेसिस होता क्या है दोस्तों। सिंथेसिस क्या होता है दोस्तों? सिंथेसिस हम इसे बोलते हैं दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंस को मिलाकर एक सिंपल या कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड वाक्य बनाते हैं। ओके दोस्तों, उसे हम सिंथेसिस कहते हैं। ओके, सिंथेसिस क्या होता है? दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंस को मिलाकर एक सिंपल कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड जो वाक्य बनाते हैं उसे ही हम कहते हैं सिंथेसिस। ओके दोस्तों, चलिए कुछ रूल्स हम इनके देख लेते हैं दोस्तों। देखिए इतना बता चुका हूँ, अब मैं आपको सीधे रूल्स दिखाता हूँ, इनमें कुछ है नहीं दोस्तों, मैं बता भी देता मैं आपको। अब देखिए, अब बता देता हूँ मैं, पहला जो हमारा नियम है दोस्तों, यानी कि जो पहला जो एफर्टिव वाला है दोस्तों स्टार्टिंग का, यानी कि जो पॉजिटिव बोलते हैं दोस्तों, सिंपल वाले, जो सिंपल वाले उसके आठ नियम है दोस्तों सिंपल वाले के। ओके, सिंपल वाले के दोस्तों कितने नियम है? आठ नियम है। तो आपको मैं क्रम से धीरे धीरे सारे नियम से आठ भी करा दूँगा। उसके बाद दोस्तों क्या कराऊंगा, कॉम्प्लेक्स कराऊंगा। ओके दोस्तों, तो उसके बाद क्या कराऊंगा, उसके बाद कराऊंगा कंपाउंड। ओके दोस्तों, तो देखिए हमारा पहला क्या है, combine simple sentence into one simple sentence, यानी सिंपल से सिंपल चेंज करना है। ओके दोस्तों, तो पहला नियम क्या है, पहले मैं आपको यहाँ बता देता हूँ पढ़ के दोस्तों, उसके बाद कुछ। सिंपल सेंटेंस में एक फाइनाइट वर्ब होती है। जब दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेस को मिलाकर एक सिंपल सेंटेंस बनाया जाता है तो इस नए वाक्य में एक ही फाइनाइट वर्ब आती है। दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेस को मिलाकर सिंपल सेंटेंसेस में परिवर्तन करने की विधियों का वर्णन निम्नलिखित है। दोस्तों मैं बता दूं आपको कि आप जो मैंने बताया था आपको कि ये मतलब सिंथेसिस होती क्या है दोस्तों, दो वाक्यों को मिलाकर के ही तो हम एक वाक्य बनाते हैं ना, वही तो सिंथेसिस होता है दोस्तों। तो वही चीज़ है इसमें, यानी कि दो वाक्यों को मिलाकर के एक वाक्य बनाएंगे तो वही चीज़ इसमें दोस्तों। तो आगे चलते हैं, मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। तो इसमें देखिए पहला क्या है, वाई यूजिंग ए पार्टिसिपल। दोस्तों पार्टिसिपल, पहले ये बता दूँ आपको पार्टिसिपल होता क्या है दोस्तों। ओके, दोस्तों पार्टिसिपल हमारे तीन होते हैं, एक क्या दोस्तों तीन होते हैं, इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना। दोस्तों पहला क्या होता है प्रेजेंट पार्टिसिपल, दूसरा होता है पास्ट पार्टिसिपल, ओके, दूसरा क्या होता है पास्ट पार्टिसिपल, तीसरा होता है परफेक्ट पार्टिसिपल। ओके दोस्तों, प्रेजेंट पार्टिसिपल में क्या होता है दोस्तों, जो आईएनजी लगती है, तो फाइंड वर्ब होता है उसमें आईएनजी हम लगा देते हैं, ओके, और उसमें क्या होता है दोस्तों, पास्ट पार्टिसिपल में थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, ओके, और दोस्तों परफेक्ट पार्टिसिपल में हम हैविंग और थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, हैविंग और थर्ड फॉर्म। ओके दोस्तों, तो चलते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे दोस्तों। देखिए मैं आपको एग्जाम्पल समझा देता हूँ दोस्तों, ओके, इन्हीं के। तो पहला हम देख लेते हैं क्या हमारा प्रेजेंट पार्टिसिपल, ये लिखा हुआ है, तो पहला पार्टिसिपल हमारा प्रेजेंट। देखिए ही जम्प्ड अप, वह कूदा, ओके दोस्तों, ही रैन अवे, वह भाग गया, मतलब वह कूदा वह भाग गया, तो यानी कि वह कूद करके भाग गया, ओके, कूद करके वह भाग गया, ये मतलब निकलेगा दोस्तों, हुआ या करके निकलता है इसमें, ओके दोस्तों, ये ध्यान देना है। तो ही jumped up he ran away, तो इसमें क्या करेंगे, मैंने बताया था दोस्तों आपको का प्रेजेंट पार्टिसिपल में क्या होता है दोस्तों, इसमें आईएनजी लगता है, ओके, ये चीज़ ध्यान देना होगा कि प्रेजेंट पार्टिसिपल में हम आईएनजी का प्रयोग करते हैं, और दोस्तों पास्ट पार्टिसिपल में हम क्या करते हैं, थर्ड फॉर्म लगाते हैं, ओके, और दोस्तों परफेक्ट जो पार्टिसिपल होता है उसमें हम हैविंग और थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान देनी होगी क्योंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, बिना मतलब फॉर्मूला या कुछ के बगैर इस चीज़ की फॉर्म नहीं हो सकती हैं। तो देखते हैं इसका क्या होगा, जंपिंग अप, ये एग्जाम्पल जो दिया है दोस्तों, एक मिनट, जैसे इसमें लिखा था ना ही जंप्ड अप, यानी कि वह कूदा, समझना बात को, ही जंप्ड अप, वह कूदा, ही रैन अवे, वह भाग गया, यानी कि ध्यान रखना बात तो एक ही हुई ना, इंसान तो एक, मतलब जो सब्जेक्ट है वो तो हमारा एक ही है, वो है कूदा, वो वह ही भाग गया, ओके। तो हम करना क्या है, मैं बता चुका हूँ आपको कि दो सिंपल सेंटेंसेस को मिला करके हमारा जो एक वाक्य बनता है उसे हम क्या कहते हैं, सिंथेसिस बोलते हैं, वो मैं आपको बता चुका हूँ ना। तो देखिए दोस्तों हमारा क्या होगा, he jumped up he ran away, तो हम इसे करेंगे दोस्तों, मैंने बताया था इसमें क्या लगाते हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल में आईएनजी लगाते हैं, ओके दोस्तों। तो jumping up he ran away मतलब कूद करके वह भाग गया, ओके दोस्तों, इसका मतलब निकला ना कूद करके, मैंने बताया था इसमें मतलब निकलता है हिंदी का हुआ या करके आता है, ओके दोस्तों, तो कूद करके वह भाग गया, ओके दोस्तों। अब आगे चलते हैं, ओके दोस्तों, अगला देखते हैं क्या है, एक मिनट दोस्तों, देखिए बी क्या है, यानी कि हमारा बी में ये है हमारा पास्ट पार्टिसिपल, ओके दोस्तों, बी में है हमारा पास्ट पार्टिसिपल। ज़्यादा नहीं दोस्तों, एक एक ही एग्जाम में समझाऊंगा, ओके दोस्तों, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो जाता है फिर। देखिए दोस्तों क्या है हमारा, I found my purse, बात को समझना दोस्तों, I found my purse, I माने मैंने, फाउंड माने पाया, माई माने मेरा, पर्स माने पर्स, इतना तो समझते ही हो, पर मैं डिस्क्राइब करते चल रहा हूँ दोस्तों जिससे प्रॉब्लम्स ना हो। तो मैंने अपना पर्स पाया, अब समझना बात को, दूसरा वाक्य क्या कह रहा है इसी में, the purse was lost, मतलब कौन सा पर्स, द पर्स माने पर्स, बाज माने था, लोस्ट माने खोया हुआ, यानी जो पर्स खो गया था। ओके दोस्तों, अब हमें इसमें कुछ मतलब निकालना है। मैं पहले आपको बता चुका हूँ, पहले ये बताइए मैंने क्या बताया था कि पास्ट पार्टिसिपल में हम क्या करते हैं, थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। ओके दोस्तों, ये चीज़ आपको ध्यान देना होगा। तो आप समझना, आई फाउंड माई पर्स, मैंने अपना पर्स पाया, समझना कौन सा था वो जो खो गया था। तो अब हम क्या करेंगे, आई फाउंड मैंने पाया, माई लोस्ट पर्स मैंने अपना खोया हुआ पर्स पाया। तो हमारा एक सेंस निकला ना दोस्तों इसमें। ओके देखिए आई फाउंड, आई माने मैंने, फाउंड माने पाया। ओके अब दोस्तों माई, माई माने मेरा, लोस्ट माने खोया हुआ पर्स, मेरा खोया हुआ पर्स पाया, मैंने अपना खोया हुआ पर्स पाया, हमारा ये मतलब निकलेगा। ओके दोस्तों, तो हमारा क्या हो जाएगा इसमें, यानी कि I found my lost purse. अब आप समझ ही गए होंगे इसमें देखो क्या आया है, थर्ड फॉर्म आया है। मैंने बताया था आपको कि हमारा पास्ट पार्टिसिपल में दोस्तों थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। ओके इतना तो समझ में आ गया होगा दोस्तों। अब ये बात और समझना दोस्तों कि जैसे आप समझोगे कि इसमें ये कैसे जानेंगे कि पास्ट पार्टिसिपल क्या है। दोस्तों इधर आप सेंस लगाओगे, ये बाज बार वगैरह ये यूज होता है दोस्तों, ये पास्ट पार्टिसिपल में होता है। ओके दोस्तों, इतना तो समझ में, इससे आप इसे सेंस लगाओगे। आगे देखते हैं दोस्तों हमारा यानी कि परफेक्ट पार्टिसिपल तीसरा दोस्तों। ओके परफेक्ट पार्टिसिपल दोस्तों, परफेक्ट पार्टिसिपल क्या होता है वो मैं आपको बता चुका हूँ। इसमें क्या होता है दोस्तों, हैविंग और थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। ओके दोस्तों, क्या लगाते हैं, हैविंग और थर्ड फॉर्म। अब देखिए दोस्तों, ध्यान से देखना दोस्तों, ही टुक इज फूड. दोस्तों अब याद रखना एक मिनट दोस्तों, इसमें दोनों तरीका से करा दिया है, मैं आपको प्रॉपर ही एक वो करा देता हूँ जो हमारा उसी से हो। ओके दोस्तों, अब मैं देखता हूँ इसमें एक एग्जाम्पल दोस्तों, एक मिनट देखिए दोस्तों, हाँ देखिए इसमें क्या कह रहा है दोस्तों, यानी कि ये आठवां वाक्य देख लीजिए, the boy cleaned his slate. Okay दोस्तों, द बॉय, द बॉय माने लड़का, ओके क्लीन माने साफ की, क्लीन में क्या होता है, साफ करना होता है दोस्तों। हिज स्लेट यानी अपनी स्लेट, लड़के ने अपनी स्लेट को साफ किया। ओके दोस्तों, समझना मेरी बात को, या आप ऐसे ही बोल सकते हो लड़के ने अपनी स्लेट साफ की। ओके दोस्तों, ही वेंट होम, वह घर चला गया, मतलब लड़के ने अपनी स्लेट साफ की, वह घर चला गया। ओके तो दोस्तों मैंने इसमें क्या बताया था कि आपको क्या करना है, यानी कि आप इतनी बात को समझिए पहले कि इसमें पास्ट पार्टिसिपल है तो हम फिर क्या करेंगे, फिर सॉरी दोस्तों, यानी कि परफेक्ट पार्टिसिपल कर गया दोस्तों, सॉरी, यानी कि परफेक्ट पार्टिसिपल है दोस्तों, तो उसमें क्या करते हैं हम हैविंग का प्रयोग करते हैं। ओके दोस्तों, देखिए हैविंग क्लीन्ड हिज स्लेट, दोस्तों हैविंग क्लीन्ड हिज स्लेट यानी कि हैविंग ये आया दोस्तों इसके लिए, क्लीन और साफ की हिज स्लेट, अपनी स्लेट साफ करके, द बॉय वेंट होम, मैं अपनी स्लेट साफ करके लड़का घर चला गया। ओके दोस्तों, having cleaned his slate the boy went home. Okay दोस्तों, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। ओके दोस्तों, आगे चलते हैं अब हम। ओके ये तो मैं बता ही चुका हूँ दोस्तों तो हमारा ये मतलब पार्टिसिपल क्या होते हैं वो आपको मैंने इसमें आगे बता ही दिया था, और नहीं तो मैं दोबारा बता देता हूँ। देखिए ये इसके रूल्स दिए हैं, पहले मैंने आपको पहले ही समझा दिया है, रूल्स बताने की जरूरत नहीं दोस्तों, पर बता देता हूँ मैं। ओके दोस्तों, देखिए उपयुक्त उदाहरणों के तीन खंडों में से विभाजित प्रत्येक उदाहरण में दो वाक्य हैं जिनको मिलाकर एक सिंपल सेंटेंस बना गया है। दोस्तों ये मैं आपको मैं नॉर्मली समझा दे रहा हूँ, पहले तो मैं बता ही चुका हूँ आपको दो तीन बार, आप समझते हो कि प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है। मैंने क्या बताया था उसमें कि इसमें क्या होता है, I N G लगता है। देखो ये भी दोस्तों इसी में यही लिख रखा है इसने, तो देखिए क्या लिखता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल में वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के अंत में I N G बढ़ाते हैं। ओके, समझ में आ गया। आगे चलता हूँ, पास्ट पार्टिसिपल, इसमें क्या लिखा है, पास्ट पार्टिसिपल में वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, यही बताया था दोस्तों मैंने अभी आपको। और अगला क्या होता है हमारा तीसरा, परफेक्ट पार्टिसिपल। तो इसमें क्या होता है, परफेक्ट पार्टिसिपल में हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, मैंने बताया था दोस्तों अभी आपको। ओके तो दोस्तों आगे चलते हैं, आगे नियम देखते हैं हमारा बी क्या कह रहा है। दोस्तों ये तो हमने कर ही लिया है। ओके, ये कुछ वाक्य हैं दोस्तों, तो ये इसमें से करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, इसमें क्या है, विभिन्न विधियों को एक साथ मिलाकर प्रयुक्त करना, दोस्तों ये चीज़ नहीं है। ओके, आगे चलते हैं, हमारे ये कोई नियम नहीं है, इससे कुछ नहीं आने वाला दोस्तों। ओके, आगे देखते हैं, ये देखिए ये कुछ वाक्य हैं दोस्तों, आप चाहो तो इन्हें लगा सकते हो। ओके, मैं आगे चलता हूँ दोस्तों, सी देखते हैं हमारा क्या है। देखिए दोस्तों, बाय यूजिंग एन इनफाइनाइट, दोस्तों इनफाइनाइट समझते हो, इनफाइनाइट क्या होता है, इन्फिनिटी बोल देते हो दोस्तों, इसे कुछ ही बोल लो, इनफाइनाइट दोस्तों, यानी कि तो इन्फिनिटिव क्या बोलते हैं, टू का प्रयोग, टी वाला होता है, टी ओ वाला, एक टी डबल ओ वाला दोस्तों। ओके, जैसे होता है ना, एक होता है टी डबल ओ, ओके, एक होता है टू टी ओ वाला। ओके दोस्तों, तो ये क्या होता है हमारा इनफाइनाइट, यानी कि इन्फिनिटिव बोल दो, कुछ भी बोल दो, मेरा कहने का मतलब इन्फिनिटिव टू का प्रयोग। ओके दोस्तों, अब देखिए इसमें क्या दे रहा है, इन्फिनिटिव के प्रयोग द्वारा दो या दो से अधिक दोस्तों, यानी कि सिंपल सेंटेंसेस को मिलाकर एक सिंपल सेंटेंस बनाने की विधि जानने के लिए तो निम्न एग्जाम्पल दिए गए हैं, ये बताना चाह रहा है ये। ओके दोस्तों, पहले मैं आपको मैं एग्जाम्पल तो छोड़िए दोस्तों, पहले मैं आपको रूल्स बता देता हूँ। ओके दोस्तों, इतना ध्यान देना है, तो विदाउट रूल्स के तो कुछ समझ में नहीं आएगा। दोस्तों मैं इसमें आपको बता रहा हूँ कि सेंटेंसेस दिया होगा दोस्तों, उसमें आपको क्या करना है, जो दो वाक्य होंगे उनके बीच में हमको जोड़ना होगा, जैसे हम टू जोड़ेंगे। और दोस्तों अगर फिर भी अगर हमारा वाक्य ना बने तो हम दोस्तों यानी जो फर्स्ट वाक्य होता है उसमें हम क्या करेंगे दोस्तों, उसी के अकॉर्डिंग टी डबल ओ जो होता है उसके उसका भी हम प्रयोग कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब मैं आपको एग्जाम्पल बता देता हूँ दोस्तों, फिर देखिए I am going to Agra. दोस्तों क्या कह रहा है, I am going to Agra, मतलब मैं आगरा जा रहा हूँ। I am going to Agra, मैं आगरा जा रहा हूँ। I want to see the Taj. दोस्तों I want, आई माने मैं, वांट माने चाहता हूँ, टू सी द ताज यानी कि मैं ताजमहल देखना चाहता हूँ। ओके, या मतलब मेरी इच्छा है, या मैं देखना चाहता हूँ, एक ही बात है। ओके दोस्तों, तो देखिए अब इसमें बात को समझना दोस्तों, तो इसमें क्या हुआ, मैं आगरा जा रहा हूँ, I want to see the Taj यानी कि मैं आगरा मतलब ताजमहल देखना चाहता हूँ। ओके, तो इसमें बाकी क्या है इसने, I am going to Agra, मैं आगरा टू सी द ताज, मैं आगरा जा रहा हूँ किसके लिए, इसमें वाक्य निकलता है मतलब के लिए। तो किसके लिए? मतलब ताजमहल देखने के लिए। बात को समझना दोस्तों मेरी, यानी कि थोड़ा ध्यान से समझना दोस्तों, यानी कि जो कि काफ़ी डिफिकल्टी टिप्स होते हैं दोस्तों, क्योंकि ये सिंथेसिस माने चलिए मेरी बात दोस्तों कि सबसे लॉन्ग CHAPTER होता है दोस्तों GRAMMAR के उसमें पोर्शन में। देखिए दोस्तों, I am going to Agra दोस्तों, यानी कि I am going to Agra, मैं आगरा जा रहा हूँ दोस्तों, किसके लिए? टू सी द ताज, यानी कि ताजमहल देखने के लिए। तो टू का प्रयोग हुआ है, इन्फिनिटिव टू का प्रयोग, ओके दोस्तों, इसी के लिए हुआ है। ओके दोस्तों, एक एग्जाम्पल और बताता हूँ, the teacher is very old, दोस्तों जो अध्यापक है बहुत बूढ़ा है, okay, he can not teach properly, वो है मतलब अच्छे से नहीं पढ़ा सकता है दोस्तों, वो है अच्छे से प्रॉपरली क्या होता है, क्लियरली, कुछ भी मान चलिए आप अच्छे से बोल दो या क्लियरली बोलो, स्पष्टता से बोल दो। ओके दोस्तों, तो he can not teach properly. Okay दोस्तों, बात को समझना मेरे, the teacher is very old. अब देखिए दोस्तों मैं बता रहा हूँ आपको, जहाँ वेरी आ जाए वहाँ आपको टू टी डबल ओ का प्रयोग, मतलब टी डबल ओ वाला जो होता है ना उसका प्रयोग करना पड़ेगा वेरी की जगह पर। ओके दोस्तों, उसके बाद दोस्तों क्या करोगे, यानी कि उसके बाद जो ऑब्जेक्ट होगा उसके बाद हम टू का प्रयोग करेंगे, टी ओ वाला। देखिए इसमें क्या था, the teacher is too old, मतलब जो अध्यापक है वो इतना बूढ़ा है, कहने का मतलब टू जो आया है इतना के लिए, ये तुलनात्मक होता है दोस्तों, ये तुलना कराने के लिए प्रयोग होता है। ओके, ये बात को समझना, the teacher is too old to teach properly, इसीलिए वह अच्छे से पढ़ा नहीं सकता है। ओके, समझना बात को, the teacher is too old, वह इतना बूढ़ा है, ओके बोलते हैं, या जितना बूढ़ा है, जितना मतलब, मतलब जो टीच प्रॉपरली इतना वह मतलब जो क्लियरली दोस्तों स्पष्ट कर सकता है वो इतना बूढ़ा है। ये मतलब कहने का मतलब है, मैं आपको नॉर्मल भाषा में बता दूं दोस्तों, इसमें ये बताया गया है दोस्तों क्योंकि इसमें इससे तुलना की गई है दोस्तों। The teacher is too old है, मतलब टीचर माने अध्यापक, इज माने है, टू माने इतना, मतलब उससे अधिक, मतलब जितना वो प्रॉपरली पढ़ा नहीं सकता उससे ज़्यादा तो उसकी एज है, मतलब इतनी उसे क्रिएट प्रॉब्लम्स, कहने का मतलब है जितनी ज़्यादा उम्र है उससे ज़्यादा प्रॉपर नहीं पढ़ा सकता है। सीधी सी बात है, सिंपल बात ये है दोस्तों भाषा में। ओके, तो इसमें मैंने बता दिया आपको दोस्तों, इसमें करना क्या है कि अगर कहीं दोस्तों टी डबल ओ वाला आ जाए तो वहाँ आपको करना क्या है, यानी कि ये चीज़ अगर लगाना होगा तो उसमें अगर हटाना होगा तो हम वेरी लगाएंगे दोस्तों, अगर वेरी लगाए तो हम क्या लगाएंगे, टी डबल ओ। ओके दोस्तों, लेकिन जस्ट उसके ऑब्जेक्ट के बाद जो नया वाक्य बनेगा दोस्तों उसके बीच में हम क्या लगाएंगे, टी ओ का प्रयोग करेंगे, जो टू वाला होता है उसका। एक वाक्य और देखिए दोस्तों, the boy was very weak, लड़का बहुत कमज़ोर था। दोस्तों the boy was very weak, लड़का बहुत कमज़ोर था। He could not work hard, वह कठिन परिश्रम नहीं कर सकता था। ओके दोस्तों, यानी कि लड़का बहुत कमज़ोर था, वह कठिन परिश्रम नहीं कर सकता था। मेरी बात को समझना ध्यान से दोस्तों। तो अब हम इसे क्या करेंगे, वेरी आ गया दोस्तों, मैंने बताया था जहाँ वेरी आ जाए वो क्या करते हैं, टी डबल ओ का प्रयोग करते हैं दोस्तों। किसका, टी डबल ओ। ओके दोस्तों, तो यहाँ आपको क्या करना है, अब मेरी बात को समझो, द बॉय वाज, समझना, too weak, the boy was too weak. Okay, लड़का इतना कमज़ोर है जितना मतलब यानी कि वो कठिन परिश्रम कर रहा है उससे ज़्यादा तो कमज़ोर है। ओके ओके दोस्तों, समझना बात को।
देखो the boy was too weak to work hard. Okay दोस्तों, टू वर्क हार्ड। ओके दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इतना समझ में आ गया होगा। ओके दोस्तों, आगे चलते हैं। अब नियम से कुछ बता देता हूँ दोस्तों। ओके, पहले तो मैं बता ही चुका हूँ आपको, ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी मैं दोस्तों इसमें बता देता हूँ पढ़ के। ओके देखिए, उपयुक्त उदाहरणों में इन्फिनेटिव के प्रयोग द्वारा दो सिंपल सेंटेंसेस को मिलाकर एक सिंपल सेंटेंसेस बना गया है। ओके दोस्तों, अब देखिए पहले चार वाक्यों में इन्फिनेटिव्स का प्रयोग एक्टिव वॉइस में है, अंतिम वाक्य इन्फिनेटिव पैसिव वॉइस में है, इससे कोई मतलब नहीं है, वो हम दोस्तों बाकी के अकॉर्डिंग ही उसे चेंज कराएंगे। ओके दोस्तों, अब देखिए इसमें कुछ जिसमें जो दिए हैं दोस्तों वो मैं आपको पहले ही एग्जाम्पल बता चुका हूँ, तो मुझे इससे बताने की जरूरत नहीं है। इसमें क्या दिया है देखिए, कुछ दिया नहीं, इसमें बताया है केवल, जिसने जो एग्जाम्पल ऊपर बताया मैंने उसी में दिया। देखिए इन्फिनेटिव क्रिया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से टू बढ़ाने से बनता है, जैसे सी से टू सी बना, टीच से टू टीच बना, वर्क से टू वर्क बना। ओके दोस्तों, इसीलिए बता रहा हूँ, मैं बता चुका हूँ आपको, इसे बताने की ज़रूरत नहीं है। ओके दोस्तों, आगे चलते हैं, देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। ओके दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। नेक्स्ट मतलब CHAPTER होंगे, टॉपिक्स होंगे इतने दोस्तों, मैं अगले वीडियो में कराऊंगा। ओके दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि समथिंग दोस्तों कम से कम इसमें टाइम मुझे एक हफ्ते का लग जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये काफ़ी लॉन्ग मेथड है दोस्तों, तो इसमें टाइम लगेगा काफ़ी। ओके दोस्तों, दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।